नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो Central News. मैं हूं Babli Bhatia. अब खबरें विस्तार से। दिल्ली विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी आपको पूर्ण बहुमत के साथ लगातार दूसरी बार मिली जीत के बाद दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने रविवार को आपके राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal को मुख्यमंत्री और उनके मंत्रिमंडल के छह सदस्यों को मंत्री पद की शपथ दिलाई। दिल्ली के ऐतिहासिक रामलीला मैदान में आयोजित शपथ ग्रहण समारोह में दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट पर केजरीवाल ने लगातार तीसरी बार दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की शपथ ग्रहण की। बैजल ने केजरीवाल के बाद पिछली सरकार में उप मुख्यमंत्री रहे मनीष सिसोदिया और अन्य मंत्रियों सत्येंद्र जैन, गोपाल राय, कैलाश गहलोत, इमरान हुसैन एवं राजेंद्र पाल गौतम को भी एक एक बार शपथ ग्रहण करवाई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को कहा कि दुनिया भर के तमाम दबावों के बावजूद उनकी सरकार संशोधित नागरिकता कानून सीएए और जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के फैसलों पर कायम है और आगे भी रहेगी। अपने संसदीय निर्वाचन क्षेत्र वाराणसी में प्रधानमंत्री ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय मेमोरियल सेंटर को राष्ट्र को समर्पित करने और विभिन्न विकास परियोजना का लोकार्पण और शिलान्यास करने के बाद कहा कि देश आज वो फैसले भी ले रहा है जो हमेशा पीछे छोड़ दिए जाते थे। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने का फैसला हो या फिर नागरिकता संशोधन कानून सीएए, वर्षों से देश को इन फैसलों का इंतजार था। उन्होंने कहा कि देश हित में ये फैसले जरूरी थे और दुनिया भर के तमाम दबावों के बावजूद हम इन फैसलों पर कायम हैं और कायम रहेंगे। देश के विभिन्न हिस्सों में सीएए के खिलाफ जारी अनिश्चितकालीन प्रदर्शनों के मद्देनजर प्रधानमंत्री का यह बयान बहुत महत्वपूर्ण है। shaheen bagh प्रदर्शन के आयोजकों ने रविवार को कहा कि उचित अनुमति मिलने के बाद ही प्रदर्शनकारी बातचीत के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के निवास के लिए मार्च करेंगे। इस रैली के चलते इलाके की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि उन्हें पुलिस से मंजूरी मिलने का इंतजार है, जिसने कुछ वक्त मांगा है। उन्होंने पहले घोषणा की थी कि वे रविवार को मार्च निकालेंगे। प्रदर्शनकारियों ने शाह से मिलने देने की इजाजत देने के लिए पुलिस से संपर्क के वास्ते shaheen bagh की दादियां कही जाने वाली बुजुर्ग महिलाओं समेत आठ सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल चुना। वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने रविवार को कहा कि 2020-21 के बजट को राजकोषीय जवाबदेही और बजट प्रबंधन एफआरबीएम कानून को ध्यान में रखकर तैयार किया गया है। इसमें एफआरबीएम कानून का उल्लंघन नहीं किया गया है। उन्होंने यह भी कहा कि जीएसटी से जुड़ी एक सरलीकृत व्यवस्था एक अप्रैल से शुरू होगी और इसमें जो तकनीकी खामियां हैं वो पूरी तरह दूर होंगी। उन्होंने कहा कि हमने जो भी कदम उठाए हैं एफआरबीएम कानून को ध्यान में रखकर उठाए हैं और उसका अनुपालन किया। हमने वास्तव में एफआरबीएम का उल्लंघन नहीं किया है। हम इसकी सीमा से बाहर नहीं गए हैं। उद्योग और व्यापार प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए वित्त मंत्री ने कहा है कि हमने राजकोषीय अनुशासन को बनाए रखा है, जो अटल बिहारी वाजपेयी सरकार और नरेंद्र मोदी सरकार दोनों की खासियत रही है।
भारत इस साल होने वाले ऑस्ट्रेलिया दौरे के दौरान दिन रात टेस्ट खेलेगा। बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने रविवार को यह जानकारी दी। भारतीय कप्तान विराट कोहली ने कुछ समय पहले कहा था कि उनकी टीम ऑस्ट्रेलिया दौरे के दौरान दिन रात टेस्ट खेलने के लिए तैयार है। बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने बताया कि हाँ, ऑस्ट्रेलिया में भारत दिन रात टेस्ट खेलेगा। जल्द ही इसकी औपचारिक घोषणा की जाएगी। पूर्व भारतीय कप्तान गांगुली ने साथ ही कहा कि इंग्लैंड के खिलाफ अगली घरेलू श्रृंखला का दूसरा टेस्ट दिन रात का मुकाबला होगा। उन्होंने साथ ही कहा कि बोर्ड भविष्य में प्रत्येक श्रृंखला में एक दिन रात टेस्ट के आयोजन का प्रयास करेगा। भारत ने अपना पहला दिन रात टेस्ट पिछले साल नवंबर में बांग्लादेश के खिलाफ ईडन गार्डन्स में खेला था और इस मुकाबले में आसान जीत दर्ज की थी। इस न्यूज बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए सुनते रहिए रेडियो Central News. धन्यवाद।